हिंदी विषय से संबंधित परीक्षाओं में अक्सर पाश्चात्य काव्यशास्त्र से प्रश्न पूछ लिए जाते हैं और ये प्रश्न न सिर्फ LT commission बल्कि नेट, Set, LT tet और आपका PGT इत्यादि परीक्षाओं में पूछे जाते हैं और अक्सर हम इन प्रश्नों को ठीक भी करते हैं। लेकिन कई बार समस्या तब पैदा हो जाती है जब पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत जो नए समीक्षक हैं उनकी जो बेसिक चीज़ें हैं वो पूछ ली जाती हैं, वहाँ पर हम थोड़ा सा धोखा खा जाते हैं। और ये बात सही साबित हुई है जो आपका Lt commission 2019 की जो परीक्षा हुई थी वहाँ पर, जब बहुत सारे विद्यार्थियों ने जो आपका पाश्चात्य काव्यशास्त्र था उसके लगभग सात आठ प्रश्न पूछे थे, उनमें बहुत ज़्यादा प्रश्न अपने गलत कर दिए थे। और इसीलिए दोस्तों ये लेक्चर आप सब लोगों के आग्रह पर मैं तैयार कर रहा हूँ कि नई समीक्षा से रिलेटेड ही हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत पढ़ने जा रहे हैं सबसे पहले। और I hope आप लोगों को ये प्रयास पसंद आएगा। अपनी ओर से मैंने कोशिश की है कि आप तक जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो लाऊं। तो दोस्तों आज मैं किसी कारणवश आपके लिए पीपीटी नहीं बना पाया हूँ। आज मैं सिर्फ अपने जो नोट्स हैं उसकी पीडीएफ के ज़रिए ही आपको पढ़ाने जा रहा हूँ। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। यहाँ पर देखिए सबसे पहले नई समीक्षा या फिर नई आलोचना, दो चीज़ें हैं, दो शब्द हैं, लेकिन इसका अर्थ क्या है, एक ही है। ठीक है, तो ये पर यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं, ये पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत इन चीज़ों को पढ़ रहे हैं। ठीक है ना, तो अगर हम पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत नई आलोचना या नई समीक्षा के आविर्भाव की बात करें तो देखिए इसका आविर्भाव कहाँ से हुआ। जब रूपवाद का प्रारंभ अमेरिका पहुंचा तो वहीं नई समीक्षा सामने आई। तो देखिए रूपवाद के प्रभाव से क्या हुआ आपका, एक तरीके से नई समीक्षा का आविर्भाव हुआ माना जाता है। और रूपवाद कब से कब तक रहा है, देखिए कब ये पनपा, तो रूपवाद का जो समय माना जाता है देखिए रूस में 1915 से 1930 के बीच में। ठीक है, और नई समीक्षा कब इसके बाद पनपी, जब ये अमेरिका में पहुंचा। तो अमेरिका में, अमेरिका और यूरोप में इसका ध्यान जो आपका रूपवाद है देखिए, लेकिन यूरोप और अमेरिका का ध्यान जो है रूपवाद की ओर कब गया, 1955 के बाद गया। ठीक है ना, अब बात ये आती है कि जो आपका न्यू क्रिटिसिज्म है या जो नई समीक्षा है, उस शब्द का पहला अगर हम प्रयोग की बात करें तो ये किया था सबसे पहले स्पिनगार्न ने। ठीक है, तो अब बात ये है कि ये जो स्पिनगार्न है, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है मैंने कि स्पिनगार्न ने किया था किसका, न्यू क्रिटिसिज्म शब्द का प्रयोग। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, छोटी-छोटी चीज़ें हैं, लेकिन यही हम परीक्षा में अक्सर गलत करके आते हैं। देखिए अगर न्यू क्रिटिसिज्म शब्द का प्रयोग पूछा जाए तो ये 1911 में किया था स्पिनगार्न ने। ठीक है, शब्द का प्रयोग। और ये स्पिनगार्न थे कौन, देखिए ये थे आपके कोलंबिया विश्वविद्यालय के तुलनात्मक साहित्य के प्रोफेसर, ठीक है ना, जो आपका कंपैरेटिव लिटरेचर है उसके ये प्रोफेसर थे एस ई स्पिनगर्न। तो इनका पूरा नाम क्या देखिए, एस ई स्पिनगर्न, है ना। इन्होंने किया न्यू क्रिटिसिज्म शब्द का पहला प्रयोग। कहाँ पर किया था देखिए, नई समीक्षा, न्यू क्रिटिसिज्म जो इंग्लिश में जिसका रूपांतरण है नई समीक्षा, वो उस शीर्षक से इन्होंने एक शोध पत्र लिखा था, ठीक है, जो कब प्रकाशित हुआ फिर बाद में 1913 में प्रकाशित हुआ था। उसमें इन्होंने इस शब्द का प्रथम प्रयोग किया था, किसमें, नई समीक्षा शीर्षक से लिखे गए शोध पत्र में 1913 में। तो ये तो होगी पहली बात कि सबसे पहले जो प्रयोग मिलता है वो स्पिनगर्न के द्वारा 1911 में इन्होंने प्रयोग किया था अपने शोध पत्र के भूमिका, शोध पत्र में, ठीक है। लेकिन 1913 में इनका जो शोध पत्र नई समीक्षा है वो प्रकाशित हुई। एक चीज़ ये है, तो बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये। दूसरी चीज़ है देखिए, न्यू क्रिटिसिज्म पुस्तक 1941 में प्रकाशित हुई। अगर अब अगर पुस्तक के बारे में बात करें, ठीक है, तो पुस्तक देखिए किसने लिखी, 1941 में प्रकाशित हुई और इसके जो रचनाकार हैं देखिए जॉन क्रो रैंसम। तो जॉन क्रो रैंसम ने 1941 में क्या किया देखिए, इन्होंने न्यू क्रिटिसिज्म पुस्तक लिखी, ठीक है, और इसमें ही इन्होंने किस चीज़ को परिभाषित किया, आपका जो न्यू क्रिटिसिज्म शब्द की सर्वप्रथम परिभाषा दी इन्होंने, है ना। इन्होंने क्या दी, परिभाषा दी, किसमें, द न्यू क्रिटिसिज्म पुस्तक में। क्लियर है, इतना यहाँ तक क्लियर हो गया कि सबसे पहले 1911 में इसका प्रयोग किया था स्पिनगार्न ने, जबकि इस पुस्तक की जो पुस्तक में परिभाषा किसने दी न्यू क्रिटिसिज्म की, ये दी आपकी जॉन क्रो रैंसम ने। ये दो चीज़ें हैं, ठीक है। फिर आता है देखिए, जो जॉन क्रो रैंसम थे उनके अनुसार कविता दो चीज़ों से बनती है। वो मानते हैं कि जो हमारी कविता है देखिए वो कितने चीज़ों से बनती है, दो चीज़ों से बनती है। कौन कौन सी, पहली आपकी अर्थ विधान और दूसरी आपकी शब्द विधान। और आप देखेंगे कि इसी तरीके का प्रश्न जो है प्रीवियस ईयर में जो आपका LT commission का पेपर हुआ था वहां पर पूछा गया था, है ना। हालांकि वो सस्यूर से रिलेटेड था, जो आपके फर्दिनांद द सस्यूर हैं उनकी जो भाषा है काव्य की उसके रिगार्डिंग पूछा था। लेकिन यहाँ पर रैंसम के भी सेम वैसा वैसा ही आ रहा है। देखिए कि रैंसम के अनुसार कविता की दो चीज़ों से बनती है कविता, कौन कौन सी हैं, अर्थ विधान और शब्द विधान। तो अर्थ विधान को कहते हैं संरचना या स्ट्रक्चर, ठीक है ना, जबकि आपका जो शब्द विधान है उसको तंतु विन्यास या टेक्सचर कहते हैं। तो परीक्षा में प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि रैंसम के अनुसार कविता में कितनी चीज़ें दी होती हैं या कितनी चीज़ों से बनती है, तो दो चीज़ें हैं, दो चीज़ों में शामिल हैं, आपको विकल्प अलग अलग दे दिए जाएंगे, अर्थ विधान और शब्द विधान ही आपने सही करके आना है। हो सकता है आपको अर्थ विधान की जगह संरचना या स्ट्रक्चर दिया जाए या फिर शब्द विधान की जगह तंतु विन्यास या टेक्सचर दिया जाए, तो वो चीज़ें क्या हैं, एक ही हैं। क्लियर है। अब देखिए इनके अनुसार क्या है रैंसम, ये कहता है कि कविता की जो रूप रचना में क्या है, शब्द विधान टेक्सचर जो है मतलब, और अर्थ विधान दोनों का क्या होता है, मिश्रण होता है, संश्लेषण होता है।
शब्द विधान क्या होता है आपके, वो बिंबात्मक होता है, जबकि अर्थ विधान क्या है, वो आपका विचारात्मक है। नहीं समझे? मतलब कहने का अभिप्राय क्या है कि ये जो दोनों चीज़ें हैं, इन दोनों का जो तनाव ही क्या है, काव्य भाषा को अपेक्षित जो भंगिमा प्रदान करता है, ये कहते हैं आपके क्रो रैंसम। ठीक है, अब थोड़ा सा और चीज़ इसको सरल करके देखते हैं कि ये कहने का मतलब क्या है इनका, कि कविता का जो अर्थ विधान है देखिए वो क्या है, वो निश्चित नहीं होता है। ठीक है, निश्चित क्यों नहीं होता हो, क्यों? क्योंकि मान लीजिए किसी ने कुछ एक शब्द लिख दिए हैं, वो अब ये जो अर्थ है वो शब्द पर डिपेंड करता है कि हम उसको कैसे लेते हैं। ठीक है ना, तो इसलिए क्या कह रहे हैं वो कि जो आपका अर्थ विधान है वो सुनिश्चित नहीं होता, वो किस पर अनिश्चित होता है और शब्द विधान पर निर्भर रहता है। तो इस दृष्टि से वह विज्ञान के अर्थ विधान से क्या होता है, भिन्न होता है। क्यों? क्योंकि विज्ञान में अर्थ एक और सुनिश्चित होता है, है ना, एक ही चीज़ है विज्ञान में। लेकिन अगर आप देखेंगे कि शब्द विधान में इसका कोई महत्व ही नहीं रह जाता। अब जब आप देखेंगे कि अलग-अलग जो चिंतक हैं, अलग-अलग तरीके से, कोई शब्दों से के ज़रिए, कोई अलंकारों के ज़रिए, कोई आपके जो आपके प्रतीक हैं, बिंब हैं, छंद हैं, उसके आधार पर आपके कविता के अलग-अलग अर्थ लेने लग जाते हैं। ठीक है ना, तो ये चीज़ है कहने का मतलब कि अर्थ विधान क्या है, ये सुनिश्चित नहीं होता। क्लियर है, हो गया कि रैंसम के अनुसार कविता कितने चीज़ों से बनती है, दो चीज़ों से, अर्थ विधान और शब्द विधान से। नेक्स्ट देखिए, आलोचना क्षेत्र में न्यू क्रिटिसिज्म, न्यू क्रिटिसिज्म के सूत्रधार टी एस इलियट और आई ए रिचर्ड्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जो आलोचना के क्षेत्र में न्यू क्रिटिसिज्म के सूत्रधार या न्यू क्रिटिसिज्म का जो सूत्रपात हुआ है ये किससे माना जाता है, टी एस इलियट और आई ए रिचर्ड से माना जाता है। तो हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि आलोचना के क्षेत्र में न्यू क्रिटिसिज्म के सूत्रधार में से हैं, तो विकल्प अगर इलियट होगा या रिचर्ड्स होगा तो दोनों सही हैं, या फिर इनमें से एक दिया होगा तब भी सही उत्तर आपका माना जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट आता है देखिए कि नई आलोचना रोमांटिसिज्म के विरुद्ध एक नया क्लासिकल पुनरुत्थान है। ठीक है ना, तो ये किसके बारे में कहा जाता है, इस तरीके से भी प्रश्न यहाँ पर बन सकता है कि जो नई आलोचना है वो क्या है, रोमांटिसिज्म के विरुद्ध एक नया क्लासिकल पुनरुत्थान है। ठीक है ना, तो यहाँ से भी प्रश्न बनने की संभावना रह सकती है। तो नया क्लासिकल पुनरुत्थान का मतलब है देखिए आपका नव अभिजात्यवाद। ठीक है, नव अभिजात्यवाद, तो इसको भी आप याद रख लीजिएगा इस शब्द को कि ये इनका मतलब है नई आलोचना का। ठीक है, फिर आता है देखिए कि ऐसी कौन सी कृतियां हैं जिनके माध्यम से नई समीक्षा के आधार तत्वों का विकास हुआ है। मतलब जैसे नई समीक्षा जो है वो एकदम तो नहीं बनी ना, जैसे धीरे धीरे उसको बनने में क्या लगा, समय लगा। अब बहुत सारी रचनाएं ऐसी रची गई जिनसे ये माना जाने लगा कि ये नई समीक्षा के अंतर्गत आती हैं, जिसके जिसे हम कहते हैं ना प्रवृत्तिगत, की उसमें ये चीज़ें दिख रही हैं कि ये ऐसे ऐसे हैं, ठीक है। तो कुछ एक रचनाएं ऐसी थी जिनसे हमें ये मालूम होने लगा कि आपकी जो नई समीक्षा है वो क्या है, वो एक तरीके से प्रचलन में है, है ना। तो देखिए सबसे पहले कौन सी कृतियां हैं, टी एस इलियट की रचना है देखिए द सीक्रेट वुड, ये 1920 में इन्होंने लिखी थी। तो यहाँ पर स्थिति थोड़ी सी क्लियर होती जा रही है अब कि 1911 में इसका जो पहला प्रयोग किया गया था उसके बाद में बाद से, ठीक है, तो इसीलिए इलियट को क्या मानते हैं, देखिए इलियट को मानते हैं कि नई समीक्षा आलोचकों में इसको सूत्रधार मानते हैं। और 1920 में इन्होंने द सीक्रेट वुड जो लिखी थी उसमें क्या है, नई समीक्षा के कुछ एक गुण दिखने लगे थे। नेक्स्ट जो दूसरे थे राइटर देखिए वो थे आपके मिल्टन मरे। इन्होंने जो पुस्तक लिखी द प्रॉब्लम ऑफ स्टाइल 1922 में। तो देखिए 1922 में भी दूसरी पुस्तक जिसमें आपको नई समीक्षा की कुछ एक चीज़ें दिखती हैं, द प्रॉब्लम ऑफ स्टाइल 1922, ठीक है, मिल्टन मरे ने ये लिखी है। और तीसरी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए प्रिंसिपल्स ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म, तो ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि ये किसकी रचना है, तो ये है आई ए रिचर्ड्स की, ठीक है। तो ये 1924 में लिखी गई थी रिचर्ड्स के द्वारा। तो इसी के आधार पर एलियट और रिचर्ड को क्या माना जाता है कि ये हैं आलोचक जिन्होंने नई समीक्षा का सूत्रधार किया या सूत्रपात किया जिसके द्वारा हुआ, ठीक है। तो ये तो होगी यहाँ तक बात। अब हम देख लेते हैं कि नई आलोचना में या नई समीक्षा में कुछ एक शब्द ऐसे हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं और अक्सर यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना रहती है। तो देखिए बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है ये, हालांकि छोटी सी चीज़ है लेकिन बहुत काम की चीज़ है, आपको एक या दो नंबर प्रश्न दो नंबर दे के जरूर जाएगी, ठीक है ना। तो देखिए शब्द और प्रवर्तक, एक तरफ शब्द लिख दिया मैंने, दूसरी तरफ प्रवर्तक लिख दिया है। तो सबसे पहले देखिए अंतर्विरोध, तो अंतर्विरोध शब्द की परिकल्पना किसने की है, देखिए ये किसने दिया, मतलब एक तरीके से ये दिया आपके क्लिंथ ब्रुक्स ने। यहाँ पर क्विंथ ब्रुक्स है, कई पुस्तकों में आपका इसका नाम क्लिंथ ब्रुक्स भी मिल जाएगा, ठीक है। तो अंतर्विरोध का जो शब्द प्रवर्तक हैं वो है आपके क्लिंथ ब्रुक्स। नेक्स्ट देखिए तनाव, तो तनाव किसने दिया है, ये दिया है एलन टेट ने, ठीक है ना। अनेकार्थता विलियम एम्पसन, जिसको एम्बिग्यूटी भी कहते हैं, देखिए अनेकार्थता को, और ये प्रश्न भी बहुत महत्वपूर्ण है कि एम्बिग्यूटी किसका शब्द के प्रवर्तक कौन है, तो ये है आपके विलियम एम्पसन, ठीक है। नेक्स्ट देखिए विरोधाभास, तो ये है रॉबर्ट पेन वारेन। आप चाहें तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और अपने नोटबुक में इसको उतार सकते हैं। पीडीएफ के लिए मैंने पहले भी कहा है आपको कि आप टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़िए, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट देखिए विडंबना और विसंगति, तो ये भी किसका है, ये है क्लिंथ ब्रुक्स का। तो विसंगति के बारे में क्लिंथ ब्रुक्स क्या कहते हैं ये हम आगे विस्तार से इसके बारे में जानेंगे। तो ये सिर्फ शब्दों के बारे में है कि ये शब्द बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना रहती ही रहती है, तो हम इसको स्किप नहीं कर सकते, इसलिए इस चीज़ को ध्यान से देखना ज़रूरी है। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं कि नई समीक्षा के जो प्रमुख समीक्षक हैं वो कौन-कौन से हैं, और यहाँ से भी प्रश्न दोस्तों पिछली बारी पेपर में पूछे गए थे। ठीक है, तो देखिए नई समीक्षा के जो प्रमुख समीक्षक और उनकी कृतियां हैं, इसमें सिंपली आपके फ्रैंक रेमंड लुईस, इनकी जो कुछ रचनाएं हैं, आप वीडियो को पॉज करके इनको देख सकते हैं, इन्होंने कब इनको रचा था। प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि ये किसकी रचना है, यहाँ से इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहेगी। ठीक है, नेक्स्ट आता देखिए आपका एलन टेट, तो एलन टेट की भी कुछ एक रचनाएं मैंने यहाँ पर रख दी हैं। आर पी ब्लैकमर, तो कई जगह आपको आर पी ब्लैकमूर मिलेगा, पिछली बार परीक्षा में ब्लैकमूर इसको बोला गया था, पूछा गया था। तो ब्लैकमूर के बारे में ये प्रश्न पूछा गया था कि ब्लैकमूर काव्य भाषा में किसे सर्वाधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। तो ब्लैकमूर जो काव्य भाषा में महत्वपूर्ण चीज़ मानते हैं वो भी हम आगे विस्तार से देखेंगे। हालांकि दोस्तों ये वाले प्रश्न का उत्तर जो पिछली बार प्रीवियस ईयर के पेपर मैंने discuss किया था वहाँ पर शायद मुझसे गलत हो गया हो, आगे हम देखेंगे कि उन्होंने क्या इस चीज़ को कहा था। ठीक है, तो आप एक बार वहाँ वो वाली वीडियो ज़रूर देख लें कि आर पी ब्लैकमोर के संबंध में जो प्रश्न पूछा गया था कि काव्य भाषा में किसे महत्वपूर्ण मानते हैं, वहाँ पर क्या चीज़ बताई गई थी, और आज जो चीज़ मैं बताने जा रहा हूँ क्या वो उससे मैच कर रही है। अगर नहीं हो रही हो तो आज वाला जो चीज़ है दोस्तों वो बिल्कुल सही चीज़ होगी, जो उसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो यहाँ पर उसके बाद क्लिंथ ब्रुक्स है, देखिए the well wrought on, ये 1947 में इन्होंने लिखी थी। William Empson seven types of ambiguity, ये इनकी महत्वपूर्ण रचना है। इसके अलावा मिडल्टन मरे हैं, है ना, the problem of style 1922, ठीक है, ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी टू। उसके बाद है देखिए जे बी क्रच, फिर है जॉन क्रोरेंसम। तो जॉन क्रोरेंसम की यह देखिए गॉड विदाउट थंडर और आपका द वर्ड्स बॉडी, ठीक है, तो ये दो रचनाएं इन्होंने लिखी थी। इसके अलावा आइवर विंटर और पेन वारेन, तो ये प्रमुख आलोचक हैं, समीक्षक हैं, नई समीक्षा के अंतर्गत जो आते हैं, इनके बारे में प्रश्न बनने की संभावना रहती है। या कई बार ऐसे भी पूछा जाता है कि कौन सा नई समीक्षा के अंतर्गत आता है, कौन नहीं आता है। तो लगभग मैंने सारे इसमें आपके बीच में समाहित कर दिए हैं कि कौन-कौन से नई समीक्षा के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, फिर आता है देखिए नई समीक्षा के इन सभी समीक्षकों ने कविता पर ही पूरा ध्यान केंद्रित करते हुए अपने भाषिक विश्लेषण पर बल दिया और उसकी अलग-अलग विशेषताएं बतलाई। ठीक है, क्या किया इन्होंने, कविता पर ही पूरा ध्यान केंद्रित करते हुए भाषिक विश्लेषण पर बल दिया है इन्होंने, है ना, कि भाषा को विश्लेषित किया है। तभी तो ब्लैकमोर से संबंधित वो प्रश्न पूछा गया था कि भाषा में वो महत्वपूर्ण किस चीज़ को मानते हैं, कोई विसंगति को मानता है, कोई व्यंग्य विरोधाभास को मानता है, कोई सांकेतिकता को मानता है। तो ये चीज़ क्या है, ये नई समीक्षा के अंतर्गत आती है। नेक्स्ट आता है देखिए एलन टेट के अनुसार। अब हम यहाँ पर विस्तार से इनको देख रहे हैं कि कौन सा जो समीक्षक है वो किस चीज़ को कविता में महत्वपूर्ण मानता है, और यहाँ पर जो पिछली बारी प्रश्न पूछा गया था ब्लैकमोर से, उसको हम अच्छे से discuss करेंगे। ठीक है, तो एलन टेट क्या क्या मानना क्या है, देखिए ये कहते हैं कि कविता का जो अस्तित्व है जिस संतुलन पर स्थित होता है वह उसके बहिरंग संतुलन और अंतरंग के बीच घटित होता है। तो ये बात कौन कहते हैं, एलन टेट। तो देखिए इन्होंने दो चीज़ें महत्वपूर्ण मानी है, कौन सा, देखिए कौन सी चीज़ें हैं इसमें, एक तो है आपका बहिरंग और दूसरा है आपका अंतरंग। तो इनके बीच में संतुलन को ये चीज़ क्या मानता है, घटित होती है कविता में, कविता के अस्तित्व में, एलन टेट के अनुसार है ये। ठीक है, तो उनके कहने का मतलब क्या है कि इनका जो यहाँ पर जो संतुलन है, देखिए टेंशन शब्द का प्रयोग बहिरंग या जिसको कहते हैं अभिधेयार्थ को प्रकट करने के लिए, बहिरंग मतलब बाहरी अर्थ को प्रकट करने के लिए, और अंतरंग, अंतरंग मतलब आंतरिक या लक्ष्यार्थ को प्रकट करने के लिए कि जो आ, कहना क्या चाह रहा है कि बीच जो सामंजस्य है वो स्थापित करना है, उसके अर्थ में इन्होंने इस चीज़ को माना है कविता का अस्तित्व। ठीक है, नेक्स्ट देखिए रॉबर्ट पेन वारेन की समीक्षा में संयम और विश्लेषण की प्रवृत्ति प्रधान है। तो यहाँ पर दो शब्द आपने याद रखने हैं, देखिए एक संयम और दूसरा विश्लेषण। तो ये प्रवृत्ति किस समीक्षक में प्रधान है, है ना, या संयम और विश्लेषण की प्रवृत्ति किस समीक्षक में है, इस तरीके से प्रश्न बनने की संभावना रहती है। तो इसका उत्तर होगा आपका रॉबर्ट पेन वारेन। ठीक है, तो आगे देखिए ये क्या कहते हैं कि इन्होंने काव्य भाषा में व्यंग्य विरोधाभास और प्रतीक पर विशेष बल दिया है। शायद पिछली बारी जो आरपी ब्लैकमोर से यहाँ से देखिए प्रश्न पूछा था, इससे मैंने गलतीवश शायद आपको व्यंग्य विरोधाभास वहां पर बता दिया हो, तो वो किसका था, वो रॉबर्ट पेन वारेन का था, है ना, काव्य भाषा का प्रमुख गुण, है ना। लेकिन यहाँ पर आरपी जो ब्लैकमोर है देखिए उनके अनुसार क्या है, वो कहते हैं कि सांकेतिकता ही काव्य भाषा का प्रधान गुण है। तो देखिए कहने का मतलब क्या है इनका कि जो सांकेतिकता है वो क्या है, काव्य भाषा का गुण है। वहां पर अगर गलत हो दोस्तों तो आप इसको ठीक कीजिएगा कि वहां पर सांकेतिकता होगा आरपी ब्लैकमोर के अनुसार काव्य का प्रधान गुण। देखिए क्यों, क्योंकि इसमें गति होती है। तो सांकेतिकता में ये क्या मानते हैं कि गति होती है, जहां पर अभिधा की भाषा समाप्त हो जाती है वहां सांकेतिक भाषा, जिसको लैंग्वेज ऑफ जेस्चर है ना, कहा जाता है, वो कार्य करती है। और लैंग्वेज ऑफ जेस्चर ही आर पी ब्लैकमोर की क्या है, कृति है। ठीक है, तो ये चीज़ है जो ब्लैकमोर के बारे में परीक्षा में पिछली बार पूछी गई थी। तो देखिए छोटी छोटी चीज़ें हैं, जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ पर रखी है दोस्तों, बिल्कुल बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो, और आप उनको स्किप नहीं कर सकते हैं। और बेसिक है ये नई समीक्षा के अंतर्गत आने वाले जो हमारे समीक्षक हैं उनके बारे में। क्लियर है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए अनेकार्थता, एम्बिग्यूटी, इसके बारे में हमने पहले भी बात कर ली कि ये एम्पसन ने दिया था, और एम्बिग्यूटी को काव्य भाषा का प्राण तत्व मानने वाले नई समीक्षा के जो प्रमुख समीक्षक हैं ये कौन हैं, एम्पसन हैं। और इन्होंने अनेकार्थता के कितने प्रकार माने हैं, देखिए सात प्रकारों का उल्लेख किया है। और ये हमने इनकी जो रचनाएं पीछे रखी थी, जो भी रचनाकार आए नई समीक्षा के अंतर्गत, वहां पर हमने इसके बारे में बात कर ली थी कि जो इनकी जो प्रमुख रचना है देखिए वो भी आपके सेवन टाइप्स ऑफ एम्बिग्यूटी के नाम से इन्होंने लिखी है। तो ये थे महत्वपूर्ण चीज़ें जो नई समीक्षा के समीक्षकों के अंतर्गत आने वाली चीज़ें थी। अब आता है देखिए नई समीक्षा से संबंधित जो कुछ पत्रिकाएं थी वो कौन-कौन सी थी। तो इसमें जो सबसे पहली पत्रिका थी देखिए द क्राइटेरियन, ये लिखी थी 1922 में टी एस इलियट ने, ठीक है ना। जबकि जो दूसरी पत्रिका है देखिए वो है 1932 की स्क्रूटनी और एफ आर लिविस के द्वारा ये निकाली गई थी, ठीक है। द फ्यूजिटिव ये जॉन क्रो रैंसम की है। हो सकता है नई समीक्षा से संबंधित पत्रिकाओं से भी प्रश्न पूछ ले जाए, तीन ही है, इनको आप याद कर लीजिएगा एक बार जरूर। नेक्स्ट देखिए नए समीक्षकों का विरोध। लगभग यहाँ पर हम नई समीक्षा का समीक्षा के बारे में पूरी चीज़ें कवर कर दिए हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो नई समीक्षा में रही, ठीक है। अब जो नए समीक्षक थे उनका विरोध किसने किया, देखिए ये 1952 में शिकागो स्कूल के आलोचकों के द्वारा आर एम क्रेन के नेतृत्व में हुआ। तो सबसे पहले इनका विरोध किसका हुआ, देखिए आर एम क्रेन, इस नाम को आपने याद रखना है। इनके नेतृत्व में कहां पर हुआ, शिकागो अमेरिका, है ना, शिकागो स्कूल में हुआ। क्लियर है। तो ये चीज़ भी बहुत महत्वपूर्ण है, हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछ लिया जाए। इसके अलावा जो अन्य चीज़ें हैं देखिए जो आपके नई समीक्षा से रिलेटेड हैं वो कौन-कौन सी हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं देखिए नई आलोचना को जो प्रारंभ में इसको अन्य जो नाम दिया गया था ये दिया गया था आपका सौंदर्यपरक रूपवाद, या जिसको कहते हैं एस्थेटिक फॉर्मलिज्म, या फिर विश्लेषणात्मक आलोचना। तो ये दो नाम सुझाए गए थे पूर्व में, लेकिन बाद में इसको क्या नाम दिया गया, नई समीक्षा या फिर नई आलोचना, या यूं कहें इंग्लिश में न्यू क्रिटिसिज्म। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट देखिए विसंगति को काव्य भाषा का प्रधान गुण मानने वाले क्लिंथ ब्रुक्स हैं। तो पहले हमने विसंगति शब्द की बात की थी, यहाँ पर अब विसंगति के बारे में अच्छे से बता गया बता दिया गया है इस पंक्ति में कि इस भाषा का विसंगति को जो काव्य भाषा का प्रधान गुण माना है क्लिंथ ब्रुक्स ने माना है, और उनके अनुसार विसंगति ही किसी कविता के संरचनात्मक ढांचे का मूल आधार है। मान लीजिए यहाँ से प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि किसके अनुसार विसंगति ही कविता के संरचनात्मक ढांचे का मूल आधार है, तो हमारा जो सही जवाब होगा देखिए वो होगा आपका क्विंथ ब्रुक्स। ठीक है।
अब आते हैं देखिए, जैसे यहाँ पर टी एस इलियट हैं, जिनसे हम मानते हैं कि नई समीक्षा का सूत्रपात हुआ है। उनके कुछ एक कथन हैं कविता के संबंध में और ये बहुत महत्वपूर्ण कथन है, परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं। आज मैंने इसलिए सिर्फ इलियट के रखे हैं यहाँ पर क्योंकि नई समीक्षा का समीक्षा के अंतर्गत इनको सूत्रपात सूत्रधार माना जाता है, इसलिए मैंने इनकी जो दो महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं वो आपके बीच में रख दी है। आगे हम विस्तार से और जितने भी राइटर्स आते जाएंगे पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत उनको हम रखेंगे, ठीक है। तो इनका जो पहला कथन है देखिए, आलोचना सांस की तरह अनिवार्य एवं नैसर्गिक क्रिया है। तो ये मानते हैं कि जो क्रिटिसिज्म चीज़ है देखिए वो क्या है, वो सांस के जितनी ज़रूरी है और वो नैसर्गिक है, मतलब होती ही है, ठीक है ना। तो ये क्या है, ज़रूरी है, ये मानते हैं टी एस इलियट। और छोटी सी इनकी ये कथन है, छोटे छोटे कथन याद रखना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर आपने रखना है आलोचना क्या है, सांस की तरह है, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। नेक्स्ट है देखिए दूसरा जो इनका प्रमुख कथन है कविता के संबंध में, ये कहते हैं कि कविता कवि व्यक्तित्व की अभिव्यक्ति नहीं बल्कि व्यक्तित्व से पलायन है। तो ये Ugc net की परीक्षा में भी पूछी जाती है, अन्य परीक्षाओं में भी इस पंक्ति को पूछा जाता है, कई बार मिलान में इस पंक्ति को पूछा जाता है। हालांकि LT commission में मिलान से रिलेटेड कोई प्रश्न नहीं आता है, तो वहाँ पर डायरेक्टली आपको इस तरीके से ही पूछा जा सकता है कि व्यक्तित्व से पलायन कविता है, ये किसने कहा है, इस तरीके से भी घुमा फिरा के प्रश्न पूछा जा सकता है। तो आपका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा टी एस इलियट। तो जो जो भी प्रमुख आलोचक थे आपके नई समीक्षा से रिलेटेड वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। I hope आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी कि कौन नए समीक्षक हैं और कौन-कौन सी उनकी प्रमुख रचनाएं हैं और कौन-कौन सी उनकी प्रमुख धारणाएं हैं जो उन्होंने रखी हैं। तो ये था दोस्तों पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत आने वाली जो नई समीक्षा या नए आलोचक हैं उनके बारे में जानकारी। I hope आप लोगों को समझ आ गया होगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।